हाई हेलो नमस्कार दोस्तों फिर एक बार स्वागाते आपका आपके चैनल पे मेरा नाम है कुनाल और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ A-plus के तरफ से निवली लांच P.A. Mixer Amplifier जो कि हमें A-plus के तरफ से देखने को मिलता है फटा-फट से वीडियो में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं सीधे हमारे इस Amplifier को तो box के सामने जैसे कि हमें देखने को मिल रहा है यहाँ पर P.A. Mixer Amplifier हमें देखने को मिल जाएगा यहाँ पर A-plus की branding हमें देखने को मिल जाएगी यहाँ पर इसके tagline लिखी हुए एक्सलेंट साउंट और box के साइड में जैसा कि मैं आपको दिखा पा रहा हूं यहाँ पर भी हमें P.A. Mixer Amplifier देखने को मिल जाएगा यहाँ पर जैसा कि आप सामने आके देखेंगे मॉडल नंबर यहाँ मेंचन किया हुआ है USB 6000B और यहाँ पर कॉन्टिटी एक यूनिट यहाँ पर दी हुई है अब हम करते हैं इसको अन्बॉक्स तो अन्बॉक्सिंग के लिए मैं भीया की हेल्प लिना चाहूँगा कि आप सामने देख पा रहे हैं एक दम न्यू डिजाइन हमें देखने को मिलेगा यहाँ पर हमें एर वेंटिलेशन देखने को मिलेंगे यहाँ पर हमें ऑक्सिलरी वन माइक का वॉल्यूम देखने को मिलेगा और यहाँ पर हमें सीधे माइक का इंपूद देखने को का volume knob और यहां पर हमें USB का volume knob देखने को मिलेगा जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहां पर हमें USB on-off का selection switch भी दिया हुआ है यहां पर base, mid, tribal और master का हमें volume देखने को मिलेगा यहां पर power on-off और यहां पर output level का हमें indicator देखने को मिलेगा और अगर मैं इसके USB digital player की भी बात करूँ यह भी मुझे बहुत अच्छी quality का दिख रहा है और amplifier के side में जैसा कि हम देख पा रहे हैं यहां पर भी हमें air ventilation देखने को मिलेंगे मैंने नोटिस किया है इस amplifier में air ventilation का बहुत अच्छा ध्यान रखा हुआ है और amplifier की अब हम पीछे आ जाते हैं तो गाइस यह आपको कुछ नया देखने को मिलेगा जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहां पे एक हमें power अब गुष्टर आंप्रिफार में जनरली हमें sp-con देखने को नहीं मिल दिए हमें यहां पर एस्ट्री को आउट पूट भी देखने को मिलेगा यहां पर हमें pre-out, line-out, line-in, auxiliary-2 और auxiliary-1 के यहां input हमें देखने को मिलेंगे, FM antenna का यहां हम देख सकते हैं, option और यहां पे हम इसको wires को भी यहां direct लगा सकते हैं, common 2 और 4 ohms पे हम इसको लगा सकते हैं, और हम जब हम unit drive चलाएंगे तो common 70 volt और 100 volt पे हम इसको लगा सकते हैं, और guys इसकी fan की भी quality भी बहुत अच्छी देखने को मि आपको इस amplifier की audio quality कैसी लगी So guys Amplify को कर लिया हमने A plus के stop से connect अब मैं इस amplifier की करता हूँ power on तो जैसा कि आप देख सकते हैं amplifier power on होते से हमें एक blue indicator on का देखने को मिलेगा यहाँ पे मेरा USB on हो चुका है अब USB में हमको एक Bluetooth feature भी देखने को मिलेगा तो Bluetooth को मैं यहाँ से mode से select कर लेता हूँ यह हमारा Bluetooth पे आ चुका है तो अब हम करेंगे इसके Bluetooth को connect So guys Bluetooth कर लिया हमने connect जैसा कि आपको mobile में यहाँ DP79BTR model number देखने को मिल जाएगा और guys amplifier की में एक और चीज़ आपको दिखाना चाहता हूँ जैसा कि यहाँ पीछे आएंगे तो यहाँ आपको जसका हमने इसके input में SP कोन लगा रखी है SP कोन से हमारा यह वाला टॉप connected है और amplifier का जो fan है वो on हो चुका है और उसकी भी quality बहुत अच्छी amplifier को जो fan है वो बहुत low noise create कर रहा और बहुत काफी ठंडी हवा हमें यहाँ पे दे रहा है sound I'm calling my name and I'll be J तो इसके बेस, बेस ट्राइबल क्वालिटी काना चाहता हूँ, मैं यहांते दोगा सा वॉल्यूम कम कर देता हूँ, अब यह हमारा बेस कनॉफ, जैसी ही मैं इसको बढ़ा हूँगा, आप देख सकते हैं, म्यूजिक बढ़ चुका है कापी जाजा, अब मैं बेस को करता अब मैं अब मीडिस का बढाता हूँ, ओभाइसां, क्या कॉलिटी आ रही है, इस एम्प्लिफायर की कॉलिटी है, वह बहुत ही चॉपनोच है, आप एसके मिड लगाँ यह चुदी कम करता हूँ, अब मैं इसके ट्रैवल बढाता हूँ, आप सुन सकते हैं, क्रेवल तो गईस कैसी लगी आपको इस amplifier की वीडियो और अगर आपको यह amplifier पसंद आया हो तो इस वीडियो को ज़रू से like कीजएगा और अगर आप यह amplifier खरीदना चाहते हैं तो आप आपके nearest dealer से contact कर सकते हैं और अगर आप यह amplifier हम से लेना चाहते हैं तो नीचे आपको number शो हो रहा हो होगा आप इस number पर contact करके भी amplifier पर्चेस कर सकते हैं और साथी के साथ आने वाले टाइम है मैं जो यह टॉप है और एप्लस के जो भी सारे अच्छे प्रोड़क्ट्स हैं उनकी वीडियो जल्दी से इस चैनल पर लाने वाला हूं तो वीडियो को like करना और चैनल